Wish you a very very happy new year to all. दोस्तों, आज ना इस साल की लास्ट वीडियो है। ये है मेरी DIY स्पेशल वीडियो जिसमें मैंने अपने चार से पांच DIY एक साथ इस वीडियो में दिखाए हैं। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं एक ओल्ड टॉय कार। जितनी भी मेरी पुश्तैनी चीज़ें थी ना, I mean दस साल चालीस साल, मतलब बहुत पुरानी पुरानी चीज़ें मैंने संभाल के रखी हुई थी। आज उनका बारी आई और आज मैंने उन्हें रिनोवेट करने की सोची। तो ये सबसे पहले मेरे बेटे की एक बहुत पुरानी कार है, दस से ग्यारह साल पुरानी। तो मैंने उसको इस तरीके से अपने लिए एक प्लांटर बनाया, बहुत ही ब्यूटीफुल। तो आप ये देख सकते हैं सोल्डरिंग मशीन से मैंने इसमें होल कर दिया है प्लांट लगाने के लिए। तो आप अपना कुछ गर्म चीज़, आप चाकू वगैरह को गैस पे गर्म करके भी कर सकते हैं, बट इससे बहुत इजीली हो जाता है। तो ये मैंने इसको कर दिया होल। अब मैं करूँगी इसमें पेंट, इनेमल पेंट करती हूँ मैं बर्जर कंपनी का, जो कि लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, काफ़ी टाइम तक चलते हैं। तो आप ये देख सकते हैं इसमें मैंने रेड कलर कर लिया है। काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी ये कार रिनोवेट होके। कोई नहीं कह सकता कि ये वही कार है जो कि इतनी बहुत ख़राब हालत में थी। आप देख सकते हैं मैंने इसमें एम सील भी लगा रखी है क्योंकि इसमें ना होल थे और बहुत काफ़ी टाइम ये धूप बारिश वगैरह में ऐसी ही पड़ी रही। तो मैंने इसको कर लिया अब रिनोवेट। इसमें मैंने कर लिया रेड कलर, जिससे कि इसका लुक बहुत बहुत सुंदर हो गया। और इसमें मैं अब एक ब्लैक कलर करके और इसके टायर्स वगैरह में भी ना बहुत अच्छे से कलर करके जो भी था, तो इसमें अगर एक कोट में आपको फिनिशिंग ना आई तो आप उसमें दूसरा कोट भी मारिए। तो ये शीशे जो थे ना मैंने सारे ब्लैक कलर के कर लिए हैं, क्योंकि जो भी आप अगर आप कलरफुल बनाना चाहते हैं अपनी गाड़ी को तो कलरफुल पेंट कर सकते हैं, बट मुझे इसमें एक ही कलर चाहिए था। तो मैंने इस तरीके से इन दोनों कलर से ना अपनी गाड़ी को बहुत सुंदर बना लिया। अब कोई नहीं कह सकता ये वही पुरानी कार है। तो दोस्तों आप ना प्लीज़ अपनी चीज़ों को फेंकिए मत, कबाड़ी वालों को मत दीजिए, रीयूज़ कीजिए और बहुत ही सुंदर सुंदर चीज़ें आप अपने गार्डन के डेकोर आइटम में, अपने घर के डेकोर आइटम में यूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं, जिससे कि आपका घर और गार्डन दोनों बहुत ही ब्यूटीफुल लगेंगे। तो देखिए आप फाइनल लुक कितना प्यारा लग रहा है। इसमें मैंने वांडरिंग जू लगा दिया है और आपने देखी है कभी चलती फिरती प्लांट्स वाली गाड़ी, तो बहुत ही सुंदर लग रही थी। नेक्स्ट है दोस्तों मेरी ओल्ड बॉल। ये भी मेरे बेटे की ही एक ओल्ड पुरानी रखी हुई बहुत पुरानी बॉल थी, जो कि अब इसमें ना गैस वगैरह करवा के भी ये ठीक नहीं हो रही थी, तो मैंने इसको फाइनली यूज़ कर लिया। बहुत टाइम से पड़ी हुई थी, तो इसे मैंने बनाना है प्लांटर। तो इसमें मैंने कर लिया होल, क्योंकि मैंने इसको बास्केट के रूप में यूज़ करना है। तो मैंने होल करके ना इसमें चेन को जो है वो हैंग करना था, तो ये मैंने इस तरीके से इसमें जो है ना अटकाने के लिए इस टाइप से लगा दिया है, कुछ हुक टाइप के। तो ये तीनों साइड से मैंने लगा के पेचकस की हेल्प से मैंने इसमें होल कर लिए, ताकि मैं इसमें जो है ना चेन को हैंग कर सकूँ, जिससे कि मेरी जो ये बॉल है वो बिल्कुल बास्केट का रूप ले ले। तो इस तरीके से मैंने चेन हैंग कर लिया। ये वही चेन है जो कि आपकी प्लास्टिक की बास्केट में लगी हुई आती है। मेरी बास्केट टूट गई थी, चेन बची हुई थी, तो मैंने इस तरीके से यूज़ कर लिया। तो आप डोरी का भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी अच्छी लगेगी। तो इस तरीके से ना मैंने देखा कि ये जो पुरानी जो मेरी बॉल थी ना वो थोड़ा सा अच्छा सा लुक नहीं दे रही थी, तो मैंने सोचा इसमें पेंट कर लिया जाए जिससे कि इसका लुक भी ना बहुत अच्छे से इन्हेंस होके आए, न्यू लुक आए। आप देखिए पुरानी और वाइट कलर में कितना अच्छा लग रहा है ना, तो न्यू लुक इस तरीके का आना चाहिए तो और भी सुंदर लगेगी। तो मेरे हिसाब से मैं अपने जो DIY बनाती हूँ ना, मैं ये भी कोशिश करती हूँ कि उनमें ऐसा कहीं भी ना लगे कि वो बहुत ज़्यादा पुराने हैं, उनका लुक ख़राब ना लगे, क्योंकि मुझे अपने गार्डन को सुंदर बनाना इन छोटी छोटी चीज़ों से बहुत अच्छा लगता है, जिससे कि मेरा गार्डन और भी खूबसूरत लगता है। तो इस तरीके से हम अपनी छोटी छोटी चीज़ों को ना रिनोवेट करके अपने गार्डन को बहुत सुंदर बना सकते हैं। इन्हीं चीज़ों को अगर हम फेंकते हैं तो कोई वेस्ट ऑफ मनी है वो भी, और हमें उससे कोई भी फ़ायदा नहीं होता है। इससे क्या हो गया, हमारी चीज़ भी यूज़ हो गई, हमारा जो अर्थ है वो भी सेफ़ हो गई, क्योंकि ये अगर हम डालते हैं ना तो डिकम्पोज होने में, रिसाइकल होने में बहुत टाइम लग जाता है। तो इसे हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं अपने घर के, अपने गार्डन की चीज़ों में। तो हमने, मैंने देखिए कितना प्यारा प्लांटर बना लिया है। तो आप ये देखिए इसमें मैंने होल भी करे हैं दोस्तों। मैं जितने भी DIY बनाती हूँ ना तो मैं नीचे से इसमें होल भी कर लेती हूँ, ताकि जो है प्लांटर का जो ड्रेनेज सिस्टम है वो बना रहे और आपके प्लांट की जो मिट्टी है उसमें एयर सर्कुलेशन भी बना रहे। तो इस तरीके से मैंने इसको हैंग कर दिया है। इसमें मैंने लगा दिया है कैलेंचोए का प्लांट। आप कोई भी फ्लावरिंग प्लांट लगा लीजिए जिसकी जो जड़ें हैं बहुत ज़्यादा गहरी ना हो। तो आप देख सकते हैं फाइनल लुक कितना प्यारा लग रहा है। इसे मैंने हैंग कर दिया है और आप देखिए कितने प्यारे कैलेंचो के ऑरेंज कलर के फ्लावर है, वेल ड्रेन्ड मिट्टी बनाई है। और नेक्स्ट है दोस्तों मेरा कुछ डेकोरेटिव बाउल टाइप की थी। इसमें मैं अपनी फ़िश वगैरह और पेबल्स वगैरह डाल के ना कुछ भी आप सेंटर टेबल पे इसको रख दीजिए। तो ये देखिए बहुत पुराना है ये भी मेरा, इसको लगभग चार साल हो गए हैं। तो इसकी ना सारी जो है ना कलर वगैरह फेड हो गए थे, क्योंकि ये धूप में पड़ा रहता है, बारिश में ऐसे ही पड़ा रहता है। तो आप इसमें कोई भी कलर कर सकते हैं। मुझे ना इसको एंटिक लुक देना था, मैं इसमें कोई भी कलर करना नहीं चाहती थी। तो मैंने हल्का हल्का जो है ना एक ही कोट ब्लैक कलर का दिया। तो मुझे उस कुछ इस तरीके का एंटिक लुक देना था ताकि बहुत ही ये खूबसूरत लगे। तो मैंने इसमें कर लिया बर्जर कंपनी का ब्लैक कलर, जो कि मेरे पास बहुत पुराना कलर पड़ा हुआ था ब्लैक, जो कि मैं यूज़ नहीं कर पा रही थी। तो आज मैंने इसके लिए कलर जो है ना वो यूज़ कर लिया। तो मैं अपनी DIY को ना रिनोवेट भी करती रहती हूँ। अब आप देखिए कोई चीज़ हम लाते हैं तो उसे उसकी डेंटिंग पेंटिंग तो मांगती है ना। तो इस तरीके से मैंने पहले ब्लैक कलर कर लिया, फिर उसको अच्छे से मैंने सुखा लिया। फिर ये ना गोल्डन कलर मिलता है और इसके अंदर एक ऑयल भी आता है। ऑयल मैंने नहीं नहीं लगाया है। मैंने इसको एंटिक लुक देने के लिए जो फ्लावर्स थे ना उसमें मैंने ड्राई कलर जो होता है ना उसको लिया है, बस ऑयल नहीं मिक्स किया।
फिंगर की हेल्प से मैंने इसमें जो है ना इसको जो है हाईलाइट किया है, जो फ्लावर्स वगैरह है, जिससे कि इसमें एंटीक लुक आए और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। आप बाद में देखना वीडियो के एंड में तो कितना प्यारा लुक लिया है इसने। मेरी जो है, मेरा जो फाउंटेन है ना उसके साइड में मैंने इसमें फ़िश वगैरह डाल के, पेबल्स वगैरह डाल के बहुत ही प्यारा लगा मुझे। आप इसमें प्लांट्स भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है। आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इसकी वजह से ना बहुत टाइम से मेरा इसमें मन था कि इसको मैं बहुत अच्छे से रिनोवेट करूँ। तो एंटीक लुक में ये बहुत ही प्यारा लग रहा था। पहले ये कलरफुल था, अब मैंने इसको एंटीक लुक दे दिया। वो आपकी चॉइस है, आपको जो भी पसंद हो आप इस तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों मेरा ये च्यवनप्राश का डब्बा है जो मेरे पास पड़ा हुआ था काफ़ी टाइम से, तो मैंने इसको सोचा इसे भी मैं एक प्यारा सा पॉट बनाऊँ, प्लांटर बनाऊँ जिसमें कि मैं प्लांट लगा सकूँ। और ये छोटे छोटे DIY ना बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, इनकी स्माइली वगैरह, इनकी इमोजी इमोजीज वगैरह बनते हैं ना, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो मैंने ना ये दो किलो का च्यवनप्राश का डब्बा है, तो मैंने इसको ऊपर से ना काट के नीचे से कट किया है। मैं इसको कुछ और तरीके से बनाना चाहती थी, इसका जो फेस है। और ये देखिए मैं, मेरे पास ये है सर्जिकल पेन कहते हैं इसको, ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। तो इस तरीके से मैंने इसको कट कर लिया है। चाहे आप नाइफ़ ले लीजिए, चाहे आप सीज़र ले लीजिए, किसी की भी हेल्प से ना आप इस तरीके से कट कर लीजिए। और ये देखिए धीरे धीरे मैंने इसको कट कर लिया। थोड़ा सा सावधानी से ज़रूर कीजिएगा, जो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रह जाता है बाद में मैंने सीज़र की हेल्प से इसको इक्वल कर लिया ताकि ये एकदम से चुभे भी नहीं और सुंदर भी दिखे। तो ये देखिए नीचे का जो ऊपर का हिस्सा है वो मेरे को नीचे रखना है और नीचे का हिस्सा ऊपर। तो आप ये देखिए इसमें मैंने वाइट पेंट कर दिया है, इनेमल पेंट किया हुआ है। अगेन मैं कह रही हूँ, मैं लॉन्ग लास्टिंग होते हैं ये जो होते हैं पेंट बर्जर कंपनी के या कोई भी कंपनी ले लीजिए, इनेमल कलर लीजिए, तो वो क्या होते हैं, अच्छे होते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से इसमें वाइट कलर कर लिया है, अच्छे से सुखा लूँगी। मेरे पास इसका एक और पहले से भी पड़ा हुआ था DIY, तो उसके साथ मुझे इसको मैच करना था, तो मैंने ओल्ड DIY को भी दोबारा से रिनोवेट किया। और आप बता नहीं सकते इसमें से कौन सा ओल्ड है और कौन सा न्यू है। तो आप ये देखिए ये है क्यूट मेरे DIY cute true friends नाम है इनका। तो ये देखिए एक लड़की है, एक लड़का है, और देखिए आप जेंटलमैन बने हुए हैं लड़के, तो बहुत ही प्यारा लग रहा था। इसमें मैंने स्पाइडर प्लांट लगा दिया, तो आप बताइए कितना प्यारा लग रहा है ना ये। तो इस तरीके से आप भी DIY बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्यूट बेबी बनाएंगे। ये मेरी पुश्तैनी जायदाद है, क्योंकि ये 40 साल पुरानी बाल्टी है जो कि ना अब मैं यूज़ नहीं कर पा रही थी, तो मैंने सोचा इसको मैं कुछ ना कुछ रिनोवेट कर लूँ ताकि ये हमेशा मेरे साथ रहे और मैं इसको बार बार देखती भी रहूँ। तो मैंने इसमें पहले वाइट कलर कर लिया था, वो मैंने वीडियो नहीं बना पाई हूँ। उसके बाद मैंने इसमें स्किन कलर बनाया है क्योंकि मुझे इसका फेस का लुक देना था। स्किन कलर मैंने कैसे बनाया है, वाइट कलर जो होता है ना इनेमल पेंट वो, और एक वो जो छोटी सी डब्बी रखी है येलो कलर का, ये आपको मिल जाएगा हार्डवेयर की शॉप पे। तो आप, आप उनसे बोलेंगे कि मुझे स्किन कलर बनाने के लिए कलर की डब्बी दे दीजिए तो वो इस तरीके से आपको दे देंगे। येलो कलर था इसके अंदर। तो मैंने वाइट में हल्का सा येलोइश डाल के ना स्किन कलर को बना लिया है और अच्छे से मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया कि जितना कि मेरी पूरी बकेट में हो जाए ये कलर। तो मैंने पहले इसमें एक कोट किया, मुझे ग्रेस नहीं आया। उसके बाद मैंने दूसरा कोट किया, क्योंकि दोस्तों एक कोट में ना कभी कभार क्या होता है, ब्रशेस के कोई स्टॉक वगैरह रह जाते हैं तो जो ग्रेस है वो नहीं आ पाता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि एक बार में कोई कलर अच्छे से नहीं आया तो आप सेकंड टाइम कीजिए ताकि बहुत अच्छे से वो चले, लॉन्ग लास्टिंग भी रहे। तो ये देखिए इस तरीके से ना मैंने इसमें कर लिया। तो दोस्तों मैं ना कभी भी इमोजीज़ वगैरह बनाती हूँ, कुछ भी चीज़ बनाती हूँ ना, तो सबसे पहले मैं पेंसिल से ड्रॉ करती हूँ ताकि जो है ना मुझे कलर करने में दिक्कत ना हो। ये देखिए मैंने इस तरीके से पहले पेंसिल से ड्रॉ कर लिया है। अब मैं कर रही हूँ एक्रिलिक कलर, ये आपको स्टेशनरी की शॉप में मिल जाएंगे। तो मैंने आईज़ बना लिए है, स्माइल बना ली है, इसका फेस जिसको कह सकते हैं आप। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो धीरे धीरे ये बहुत अच्छा अच्छा लुक देगा आपको, आप फाइनल देखना बहुत ही प्यारा है। तो ये देखिए मैंने आईज़ वगैरह बनाई है। तो बहुत ज़्यादा मैं आ, मतलब पेंटर नहीं हूँ, मुझे बहुत अच्छी ड्राइंग नहीं है, बट मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं थोड़ा बहुत जो है ना वो गेटअप ला सकूँ। तो मैं पहले ड्रॉ ज़रूर करती हूँ। आप भी अगर ड्राइंग आपकी बहुत अच्छी नहीं है तो आप प्लीज़ पहले ड्रॉ कर लीजिए, उसके बाद आप कलर का काम कीजिए, तो ये ईजी भी रहता है और डर भी नहीं लगता है। तो ये देखिए आइज़ के अंदर ना मैंने ब्लैक कलर कर लिया और एक बार में इसको नहीं आया था ग्रेस, तो मैंने इसमें सेकेंड कोट भी किया हुआ है। तो जहाँ आपको ऐसा लगता है ना कि एक बार में कलर में उभर के नहीं आया है बहुत अच्छे से, तो आप वहाँ पे सेकंड कोट कर लीजिए। फिर दोस्तों मैंने जो फाइनल चीज़ थी ना वो किया, इसमें था आपका एक्स्ट्रा शाइन के लिए जो होता है ना, तो वो मैंने किया, इसको वार्निश कहते हैं। तो मैंने ना कपड़े की हेल्प से कर दिया है, क्योंकि उस टाइम मेरा मेरा ब्रश जो था ना वो गंदा पड़ा था। तो ब्रश भी आप कर सकते हैं, बिल्कुल क्लीन ब्रश होना चाहिए इस तरीके से। तो आप उसको डिप कीजिए, इसमें आपको कुछ भी मिक्स नहीं करना है। तो देखिए एक अलग सी शाइन आ गई है मेरे DIY में। आप देखिए कितना प्यारे ये क्यूट बेबी लग रहा है। तो देखिए आईज़ वगैरह बिल्कुल, अब कौन कहेगा कि ये चालीस साल पुरानी मेरी बाल्टी है जिसको मैंने पुश्तैनी जायदाद की तरह संभाल के रखना है। तो अब देखिए इसमें कितना प्यारा क्रोटोन का प्लांट है, ये आर्टिफिशियल है, ओरिजिनल नहीं है। तो अभी हम आप इसको ओरिजिनल प्लांट भी लगा के दिखाएंगे। तो ये हमने इसमें लगा दिया है मैरीगोल्ड। आप कोई भी फ्लावरिंग प्लांट यूज़ कर सकते हैं।
तो आपको इसमें से कौन सा DIY पसंद आया मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।